जय हिंद साथियों, जैसा कि आज मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया पर रवि पपने नामक एक व्यक्ति द्वारा मेरी भ्रामक तरीके से प्रचार किया जा रहा है और इस प्रचार में मेरी छवि को धूमिल करने का प्रयास किया जा रहा है। मैं आपको अपनी प्रोफाइल दिखाता हूँ कि इस प्रोफाइल में उस तरीके की कोई वीडियो नहीं है। जब ये वीडियो लगभग एक महीने पुरानी है, जिसको मेरे द्वारा और मेरे अलावा कई सैकड़ों लोगों द्वारा शेयर किया गया था और शेयर करने के बाद थोड़े दिन बाद मुझे एलआईयू पुलिस काशीपुर ने बुलाकर और मेरी काउंसलिंग की थी और उस वीडियो को पहले ही डिलीट करा दिया था। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि वो वीडियो मेरी प्रोफाइल में नहीं है, पिछले एक महीने पहले वो डिलीट हो चुकी है और इस भ्रामक प्रचार को ये लोग पता नहीं क्यों कर रहे हैं, मेरी समझ से बाहर है, मुझसे क्या इनका राजनीतिक द्वेष है। रवि अपने नाम के एक व्यक्ति ने मेरी छवि धूमिल करने के लिए ये प्रयास किया है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए प्रोफाइल, और मैं वो एरिया भी आपको दिखाऊंगा जिस जहाँ पर जो है ये प्रोफाइल पहले दिखाई गई है मेरी। तो ये एक महीने पुरानी वीडियो को अब वायरल किया जा रहा है, क्यों? अगर मैंने गलत किया था तो ये तभी जो है वायरल क्यों नहीं की गई इस व्यक्ति द्वारा। तो देखिए मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि बस हम पहुँचने ही वाले हैं वहाँ जहाँ से ये वीडियो आपको दिखाया जा रहा है। पूरी प्रोफाइल मैंने खंगाली थी, मेरे को नहीं दिखाई दिया। ये लोग क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्यों मेरे ख़िलाफ़ भड़का रहे हैं लोगों को। मैं जितना अपने धर्म का सम्मान करता हूँ उतना ही दूसरे धर्मों का भी सम्मान करता हूँ। कितने लोग मेरे हर धर्म के दोस्त हैं, भाई हैं, जिनके साथ मैं आता हूँ, जाता हूँ, खाता हूँ, पीता हूँ, रहता हूँ। लेकिन पता नहीं क्यों ये लोग ऐसा द्वेष भावना से कर रहे हैं। कारण ये है कि पहले भी कई बार रवि पपने जी को आ, मैंने कानूनी कार्रवाइयों से बचाया है, क्योंकि उन्हें धार्मिक उन्माद फैलाने की कोशिश की है शहर के अंदर। ये देखिए, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ कि हम लोग यहाँ से वो वीडियो यहाँ से वो वीडियो शुरू होती है जो उन्होंने दिखाई है, जो सरासर गलत है। देखिए, मैंने एक महीने पहले उस वीडियो को एलआईयू के काउंसलिंग के बाद उसको डिलीट कर दिया था, जबकि उसमें धार्मिक कुछ भी नहीं था, केवल वो राजनीतिक पोस्ट थी, उसको इन्होंने धार्मिक अपनी आवाज़ में बनाकर और आपके सामने पेश किया है। देखिए, यहाँ पर वो मेरी वीडियो नहीं है। तो मैं आप सबसे हाथ जोड़कर निवेदन करता चाहता हूँ कि ऐसे लोगों से बचकर रहें और ये लोग समाज के लिए बहुत ही ख़तरनाक लोग हैं जो धर्म और जाति के आधार पर लोगों को लड़ाना चाहते हैं। मैं जितना अपने धर्म का सम्मान करता हूँ उतना अन्य धर्मों का सम्मान करता हूँ। अगर इस बात से भी मेरे किसी भाई को ठेस पहुँची हो तो मैं उससे क्षमा प्रार्थी हूँ। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैं कभी किसी भी धर्म के बारे में किसी प्रकार की कोई पोस्ट फेसबुक पर नहीं करता हूँ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।